हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल साइंट फैक्ट पे। तो दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि भी Counselling करवाते समय आपको क्या क्या कौन से कौन से ऐसी बातें हैं जिनको आपको ध्यान रखना है, या फिर कौन कौन से डॉक्यूमेंट वगैरह लेके जानी है, कितनी फ़ीस लगेगी। ठीक है दोस्तों, फ़ीस वापस कब आएगी, कब कॉलेज मिलेंगे, क्या कुछ होगा, वो पूरी आज की वीडियो में हम पूरा डिस्कशन करेंगे Counselling के बारे में, कुछ क्या क्या बातें हमको ध्यान रखनी होती है। ठीक है दोस्तों, तो अपनी जो वीडियो का पहला जो टॉपिक है दोस्तों वो ये है कि Counselling की आपकी फ़ीस कितनी लगेगी दोस्तों। ठीक है, तो Counselling की अगर फ़ीस की बात आती है तो फ़ीस आपकी Counselling की लगती है दोस्तों, लास्ट ईयर लगी थी पाँच हज़ार और अब की बार भी लगेगी कितनी आपकी पाँच हज़ार रुपये आपकी Counselling फ़ीस लगने वाली है दोस्तों। ठीक है, कितनी लगेगी? पाँच हज़ार रुपये। तो अब बात आती है दोस्तों पाँच हज़ार रुपये Counselling फ़ीस लगने के बाद Counselling करवानी कैसे है, भी कॉलेज कैसे सिलेक्ट करने हैं, उसके लिए मैं एक और अलग वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर मैं आपको बता दूंगा भी कॉलेज कैसे सिलेक्ट करने हैं और कौन से करने हैं। यहाँ पे बात करेंगे फ़ीस की, तो फ़ीस मान लीजिए दोस्तों आपने पाँच हज़ार जमा करवा दी, ठीक है, उसके बाद में अपनी Counselling करवा दी, फिर आपके आएंगे दोस्तों रिजल्ट। ठीक है, फिर आपके जैसे ही मतलब रिजल्ट आ जाएंगे, रिजल्ट आने के बाद क्या होता है कि अगर आपको कॉलेज कोई भी कॉलेज मिल जाता है, ठीक है दोस्तों, कोई भी कॉलेज मिल जाता है तो तो आपके पैसे वापस कभी नहीं आएंगे। ठीक है दोस्तों, फिर वापस नहीं आएंगे पैसे, सीधी सी बात है। और अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो वहाँ पर आपके पाँच हज़ार रुपये है वो आपको रिफ़ंड कर दिए जाते हैं। ठीक है, और रिफ़ंड कहाँ पर होंगे दोस्तों, जिस अकाउंट से आप कटवाओगे। तो दोस्तों मेरा यही बोलना है आपको कि आप जब बात आए भी जब आपको पाँच हज़ार रुपये कटवाने हो तो दोस्तों अपने खुद के अकाउंट से कटवाना, ठीक है, अपने फादर मदर या फिर हो सकता है बड़े भाई के अकाउंट से कटवाना, ठीक है, जिससे क्या हो कि रिफंड हो तो वो सीधे आपके अकाउंट में आ जाए। ये मित्र वाले के कटवाओगे तो वो कई बार नखरे करने लग जाता है, ठीक है। और बाकी देख लेना भी आप किससे करवा रहे हो, कैसे करवा रहे हो, वो आप पे डिपेंड है, ठीक है। बट बात यह है कि अगर आपको कॉलेज मिलेगा, चाहे वो आपकी पसंद का हो या ना हो, अगर यूनिवर्सिटी ने आपको कॉलेज अलॉट कर दिया, ठीक है, अगर ऐसा हो जाए, कई बार ऐसा हो जाता है कि गलती से कोई प्राइवेट कॉलेज भर दिया जाता है, ठीक है दोस्तों, गलती से क्या होता है प्राइवेट कॉलेज भर दिया जाता है और वही अलॉट हो जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है कि पाँच हज़ार रुपये नहीं आते हैं फिर, ठीक है। बट अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट हो गया, अगर आपको चाहिए कोई प्राइवेट कॉलेज, ठीक है, तो तो ज़रूर भरवाना। और जैसे ही आपको कोई कॉलेज अलॉट होगा, वहाँ पे जब एडमिशन कराने जाओगे तो वहाँ की जो फ़ीस है उसमें से पाँच हज़ार रुपये कट जाएंगे। ऐसी बात नहीं है भी पाँच हज़ार रुपये ऐसे ही लग गए आपके। तो पाँच हज़ार रुपये जहाँ पे आपका एडमिशन हुआ है वहाँ पे जब आप अपना एडमिशन करवाओगे तो वहाँ पे क्या होता है कि पाँच हज़ार रुपये आपकी फ़ीस में से कट जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये तो रही दोस्तों फ़ीस की बात कि भाई पाँच हज़ार रुपये लगेंगे, ठीक है। अगर कोई कॉलेज अलॉट होगा तो ठीक है, ठीक है, अगर नहीं होगा तो आपके रिफ़ंड हो जाएंगे। और इसके अंदर एक और बात होती है कि दोस्तों जो कटवाओगे वो खुद से, खुद के अकाउंट से ही कटवाना, ठीक है। और जो दूसरी बात आती है इसके अंदर अपनी वीडियो का टॉपिक है वो है दोस्तों डॉक्यूमेंट्स के भी आपको जो, जो मतलब आप Counselling करवाने जाए तो आपको क्या क्या लेके जाना है। तो सबसे पहला जो टॉपिक, जो सबसे पहला जो होता है दोस्तों वो तो आपको पता ही है भी आपको अपना आधार कार्ड लेके जाना है, ठीक है। क्या लेके जाना है? आधार। उसके बाद में दो नंबर जो है दोस्तों वो आपको लेके जानी है अपनी टेंथ की जो है आपकी डीएमसी बोल दो या फिर मार्कशीट, ठीक है।
दो और जो दोस्तों तीन नंबर है वो आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट, ठीक है। पहले आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं लगी होगी ना, क्योंकि आपकी आई नहीं थी जब आपने फार्म भरवाया था, ठीक है, तब आपकी मार्कशीट नहीं थी, तब आपका सिर्फ प्रवेश पत्र लगा था या फिर आपके रोल नंबर वगैरह लगे थे, ठीक है। बट यहाँ पे क्या होगा कि आपको अपनी ट्वेल्थ की मार्कशीट लगानी है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जाति ज़रूर लगानी है दोस्तों, ठीक है, जाति और दूसरा जो मूल निवास है, ठीक है, इसको आप लिख लो दोस्तों, टेंथ ट्वेल्थ जाति मूल आधार, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ जाति मूल आधार, ये जो चार पांच डॉक्यूमेंट है ये चाहिए मैन मैन, और अपनी फ़ोटो भी लेके चले ही जाना, ठीक है। और तो आपके साइन वगैरह स्कैन होंगे, ठीक है, ये सब कुछ स्कैन होएगा और आपका जो Counselling वगैरह है वो हो जाएगी, ठीक है। तो ये आ गई दो नंबर बात आ गई डॉक्यूमेंट्स की। तो दोस्तों बात आती है दोबारा अगर मैं रिपीट करूँ तो फीस आपकी लगेगी पाँच हज़ार, ठीक है। डॉक्यूमेंट लेके जानी है, आधार, टेंथ ट्वेल्थ जाति मूल, ठीक है, और फोटो भी लेके चले जाना। फिर बात आती है लास्ट डेट, लास्ट डेट कब है? तो दोस्तों लास्ट डेट को अगर आपको पता ही होगा कि जो आपकी Counselling है दोस्तों वो, तो दोस्तों जो आपकी मतलब जेट का एग्ज़ाम है दोस्तों वो आपका हो गया था उनतीस तारीख को, ठीक है। रिजल्ट जो है वो आ गया नौ का, तो नौ को आपकी Counselling स्टार्ट हो जाएगी और तेरह तक चलेगी, ठीक है। तो बात आई लास्ट डेट की, तो लास्ट डेट आपकी तेरह, ठीक है। और तो तेरह को है वो आप अपनी Counselling डन कर लेना। मैं तो ये बोलता हूँ दोस्तों नौ या दस को ही डन कर लेना, ठीक है, जल्दी से जल्दी डन कर देना अपनी Counselling. उसके बाद में बात आती है जो ये चलो एक बार यही देख लेते हैं। आपकी पहली जो लिस्ट आएगी वो आएगी सत्रह तारीख को, ठीक है। फिर आपको एडमिशन लेना है बीस तक को, ठीक है। दूसरी आएगी चौबीस को, मतलब ये एक्सेप्ट करनी होती है बीस को, ठीक है दोस्तों। और चौबीस को चौबीस को आएगी दूसरी लिस्ट, छब्बीस को उसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। अट्ठाईस को आएगी, उसके बाद में सॉरी दोस्तों यहाँ पे सेकंड को एक्सेप्ट कर लिया, उसके बाद में दो ही रिजल्ट आएंगे, ठीक है। आपकी बार तीन नहीं आएंगे, दो ही रिजल्ट आएंगे। दोनों को एक्सेप्ट करने के बाद अट्ठाईस तारीख को शाम को पाँच बजे से पहले पहले आपको अपने कॉलेज में पहुँचना है जो आपको मिला है, ठीक है, और वहाँ पे अपना एडमिशन डन करवा लेना है। इसके अलावा दोस्तों जो अगर सीटें रह जाती हैं तो तीस तारीख को स्पॉट Counselling वगैरह होगी, उस पर मैं एक अलग वीडियो तैयार कर दूंगा, ठीक है। तो ये ये जो बात आ गई दोस्तों यहाँ पे लास्ट डेट की, ठीक है, वो क्या है, तेरह तारीख आपको पता चल गई होगी इसके अंदर। इसके बाद में जो बात आती है अदर यानी कि और क्या क्या बातें ध्यान में रखनी होती है, तो दोस्तों देखो सीधी सी बात है, पाँच हज़ार रुपये लगेंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट क्या क्या लेके जाने हैं वो मैंने आपको बता दिए, और इसके अलावा दोस्तों आपको क्या कुछ करना है वो मैंने सब कुछ आपको मेनली बता दिए है। और Counselling के अंदर जो कुछ एक बातें और ध्यान में रखने की होती है वो ये है कि दोस्तों कॉलेज जब आप भरवाओ, ठीक है, तो अगर आपको दोस्तों सिर्फ सरकारी कॉलेज चाहिए तो सिर्फ आप सरकारी कॉलेज ही भरवाना दोस्तों, ठीक है। अगर आप फ्रेशर हो तो देख लेना वो दोस्तों आपकी खुद की समझ, आप प्राइवेट लेना चाहते हो या नहीं लेना चाहते। अगर लेना चाहते हो तो अपने आसपास जो भी प्राइवेट कॉलेज हैं जो बढ़िया है, ठीक है, उसको भरवाना दोस्तों, ठीक है। तो ये थी दोस्तों अपनी आज की वीडियो। कुछ एक टॉपिक अगर आपको लगता है कि रह गए हो तो वो नीचे आप कमेंट करना, और किसी को लगता है कि कुछ और आपको जानना हो तो आप नीचे कमेंट जाके पढ़ लो, ठीक है। किसी को और कोई मतलब सुझाव देना हो तो कमेंट कर देना, और आप वहीं पे अपनी इन्फॉर्मेशन है वो कर लेना, ठीक है, एक्सचेंज। बाकी नेक्स्ट वीडियो और बना दूंगा मैं इस टॉपिक पे। तो दोस्तों ये थी अपनी आज की वीडियो। वीडियो देखने के लिए thank you very much. जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.